हरिओम दोस्तों, मैं Yog Guru Dr Amit Agarwal अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूं। आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि पेट की चर्बी, कूल्हों की चर्बी और जांघों की चर्बी को हम किस तरह जल्द से जल्द कम कर सकते हैं। तीन आसन बहुत ही महत्वपूर्ण, जो अगर आप कुछ समय इसको फॉलो करते हैं तो बहुत जल्दी आप रिजल्ट देखेंगे। आगे बात करने से पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर करिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन जरूर प्रेस करिए, जिससे आप तक लगातार मेरी नई वीडियोस पहुंचती रहे। तो हम बात कर रहे थे कि पेट की चर्बी, कूल्हों की चर्बी और जांघ की चर्बी कैसे जल्द से जल्द घटाएं। सबसे पहले हम बात करते हैं, अगर आपकी कूल्हों की या पेट की चर्बी जब बढ़ जाती है तो हम सब जानते हैं कि इसकी वजह से कितनी समस्याएं आती हैं। सबसे बड़ी समस्या जो हमें आती है वो आती है कि हमें उठने बैठने में बहुत समस्या हो जाती है। हम कई बार ज़मीन पर बैठ के उठ नहीं पाते और कई बार हम कुर्सी पर भी बैठते हैं तो उस स्थिति में कई बार पेट दबता है और हमें थकान ऐसा लगता है जल्दी हो गई। और कई बार अगर हमें कहीं ज़मीन पर बैठना पड़ रहा है तो उसकी वजह से जब पेट पे दबाव पड़ता है तो आपकी सांस भी फूलती हुई सी महसूस होती है, क्योंकि वो पेट दबता है। पेट दबने की वजह से ऐसा महसूस होता है कि पूरी श्वास नहीं बैठ रही है। तो ये सबसे बड़ी समस्या है। और इसके अलावा दूसरी समस्या जो हम फेस करते हैं, जब हम सुबह को शौच के लिए ख़ास तौर से इंडियन शीट पर बैठते हैं। आजकल फैशन कमबोर्ड का है, लेकिन मैं सजेस्ट नहीं करूंगा कि अगर आपको घुटने की समस्या नहीं है तो आप कमबोर्ड पर बैठें। अगर आप घुटनों से पूर्णतः स्वस्थ हैं तो मैं आपको कहूँगा कि आप सुबह साफ पेट को करने के लिए, शौच मुक्त होने के लिए इंडियन शीट का ही प्रयोग करें, क्योंकि वो जो आसन है जिसको काग आसन भी कहते हैं, तो उस पोजीशन में आपका पेट दबता है, बड़ी आंत दबती है, जिसकी वजह से आपका पेट अच्छे से साफ होता है। और आपने देखा होगा जब कि पेट के कुछ इंचेस या पेट पे चर्बी बढ़ जाती है तो उस स्थिति में आपको उस आसन में बैठने में भी बहुत समस्या होती है। तो आज हम आपको वही अभ्यास तीन बताने वाले हैं जिससे आपके पेट की चर्बी, पेट के इंचेस भी कम होंगे और साथ ही थाइज और कूल्हों की चर्बी भी कम होगी, जिसकी वजह से आपको जो उठने बैठने में समस्या होती है, सुबह को शौच में बैठने के लिए समस्या होती है, तो इंडियन शीट पे आप बड़े आराम से उकरू, जिसको कहते हैं उकरू आसन भी कहते हैं, उसमें आप आराम से बैठ पाएंगे और अच्छी तरह आप पेट की सफाई से मुक्त हो पाएंगे। तो आइए अब हम लोग उन तीन आसनों की जानकारी लेते हैं कि वो तीन आसन कौन से हैं कि जिन आसनों को करके आप अपने पेट की, कूल्हों की और जांघों की चर्बी को बहुत जल्दी कम कर सकते हैं। आइए सबसे पहले हम लोग लेट जाएंगे पेट के बल।
पेट के बल लेटते हुए सबसे पहले करेंगे भुजंग आसन। भुजंग आसन के बाद पर्वतासन और फिर shashank Asan. भुजंगासन, पर्वतासन, shashank Asan. भुजंगासन, पर्वतासन, shashank Asan. पर भुजंगासन, पर्वतासन, shashank Asan. इसमें हमने तीन अभ्यास देखे। इसमें पहला था भुजंगासन और फिर पर्वतासन और फिर shashank Asan. ये तीन आसनों का आपकी प्रैक्टिस है। इसमें इन तीनों आसनों को आपको एक साथ करना है। पहला भुजंगासन, फिर पर्वतासन और फिर shashank Asan. इन तीनों अभ्यासों को जब आप करते हैं तो आपके कमर की, थाइस की, घुटनों की और सभी आपके इस चर्बी पर इसका बहुत जल्दी आपको प्रभाव नजर आता है। इस आसनों की एक खास बात और बता दूं, ये आसन आपके स्पाइनल कॉर्ड, जो रीढ़ की हड्डी है, उसको तो फ्लेक्सिबल बनाते ही बनाते हैं, इसके साथ ही ये diabetese वालों के लिए, जो शुगर के रोगी हैं, उनके लिए इन आसनों के अद्भुत परिणाम हैं, क्योंकि shashank Asan भी diabetese में बहुत अच्छा रिजल्ट देता है और साथ ही आपके भुजंग आसन भी बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। ये दोनों आसन ही पैंक्रियास पर दबाव डालते हैं, जिसकी वजह से इंसुलिन प्रॉपर होता है, बैलेंस होता है और आपको शुगर में बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। जो शुगर के रोगी नहीं भी हैं, अगर वो भी इन आसनों को रेगुलर करते हैं तो उनका पैंक्रियाज एक्टिव रहता है, जिससे आपके आगे खतरे शुगर के न होने के रहते हैं, बने रहते हैं। तो इसमें जो है आपको कोशिश करना है इन तीन आसनों को लगातार करना है। एक राउंड में शुरुआत करिए कम से कम पाँच-पाँच बार से और फिर इसको धीरे-धीरे गैप से, जैसे आपने पाँच-पाँच बार कर लिया तीनों रेप-, तीनों आसनों को, और फिर आपने रेस्ट लिया एक मिनट का और फिर पाँच-पाँच बार तीनों आसनों कर लिया। अगर आप तीन राउंड भी प्रतिदिन कर लेते हैं तो आप देखेंगे बहुत जल्दी आपके कूल्हों पर, पेट पर और जांघों पर इसका अद्भुत परिणाम देखने को मिलेंगे। वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो लाइक करिए, शेयर करिए। हरिओम।